वेलकम तो माई चैनल और आज हम वेक्टर प्रोडक्ट ऑफ टू वेक्टर्स के बारे हम पड़ेंगे ठीक है अब जैसे हम इंपोर्टेंट पोइंट की बात कर रहे थी ठीक है शिक्स पोइंट क्या था हमारे पास की आई क्रोस आई ठीक है यहाँ पर दोन्यों वेक्टर सेम किसके बराबर था zero की, जीरो भी लिख सकते हैं, zero vector भी लिख सकते हैं, दोनों बाती हैं, ठीक है, नॉर्मली हम zero लिख देते हैं, ठीक है, say actual में zero vector होता है, ठीक है, इस तरीके से यह बात समझे थी हमने, लेकिन अब यहां पर seven point, जो यह six point है, जब बात आई direction की, नॉर्मली जब सिद्धी सी बात है डायरेक्शन की बात आ जाए तो दो केस याद रखने या तो बात होगी आउट वर्ड की ठीक है या फिर बात होगी इनवर्ड की क्यों क्योंकि अब जैसे कोई भी दो वेक्टर ले लिए वो हम प्लेन ओफ पेपर पर लेके चलेंगे इस वज़े से और प्लेन ओफ पेपर से परपेंडिकुलर परपेंडिकुलर तो शिरफ दो बात होगी या तो आउट वर्ड मतलए इस सीट से उपर या फिर इसके इनवर्ड मतलए इस शीट ओप पेपर से निच्चे की बात होगी इस वज़े से ठीक है अब जैसे इसका रिजल्ट आए जीरो अब जैसे यहाँ पर इस जीरो में अगर यह बात लिख दें कि 0 dot n cap बिल्कुल सही बात है और इसी में अगर 0 dot minus n cap लिख दें तो भी वही बात है 0 into something होना 0 इस वज़े से ठीक है लेकिन अब यहाँ पर है कि 7th case अब इस point से समझ में आएगा इन में compare करके चलेंगे ठीक है इन बातों में difference क्या है किस तरीके से अब जैसे यह condition हो कि जो दो vector है ठीक है और mutually perpendicular mutually का मतलब होता है आपस में एक दूसरे के perpendicular है सही बात है वैसे mutually word कम से कम 3 के लिए use होता है दो के लिए कोई बात नहीं ठीक है mutually perpendicular है इस बात का मतलब क्या हुआ कि उन दोनों के बीच का angle 90 degree है सही बात है उन दोनों के दोनों vector के बीच का angle 90 degree है जैसे सीटो पेपर की बात करें इस तरीके से ठीक है जैसे मान लिया यह इस direction में A vector है बिल्कुल सही बात है इस direction में मान लिया हमने B vector है सही बात है मतलब शिर्फ इस angle की बात करें हम यह है perpendicular यह है theta इस वज़े सी ठीक है तो अब A vector cross B vector किसके बराबर हुआ यहां से A vector cross B vector इस formula में value put करनी है ठीक है दोनों vector के magnitude होंगे कुछ साथ में sin theta अब sin theta कितना 90 degree तो sin 90 कितना होता है 1 होता है तो यहां पर into में 1 dot n cap यह बात है बिल्कुल सही ठीक है अब इसी से related ठीक है इस result से related काम की बात है किस तरीके से काम की बात है वो है unit vector से related ठीक है unit vector से related और वो भी main i cap और j cap और k cap की बात करके चलेंगे ठीक है अब अब जैसे i cap अगर i cap करोज इस तरीके से की बात करें dot j cap लिख दिया अब पहली बात तो यह लिखा गयो इसका मतलब क्या i cap क्या था unit vector था बिल्कुल सही बात है और वो किस direction में था पलस x axis की तरब था ठीक है इस मतलब कहने का मतलब क्या अगर गर आप से समझे गर आप से यह बात आसानी से समझ में आ जाएगी ठीक है मतलब यहाँ पर है x axis unit vector i cap क्या unit vector वो x परो minus x परो a की बात है ठीक है बात करने आपने x की और y की इस वज़े से ठीक है अब जैसे कोई i cap पर कोई vector है हो सकता इस direct मतलब इस side हो कोई बात नहीं ठीक है जिसकी direction तो यह होनी है ठीक है इस वज़े से यहाँ पर है y axis ठीक है और यहाँ पर है z axis इस तरीके से show करते है sheet of paper पर यहाँ पर कह सकते है 2D में ठीक है लेकिन यह actual में इससे उपर है सही बात है अब i cross j किसके ब्राबर होगा मतलब i cap यह रहा j cap यह रहा इस side कोई भी vector है और इसी तरीके से z सही बात है इसके लिए k cap यूज करते है k cap unit vector है जो z axis की तरफ है विल्कुल सही बात है अब इन दोनों के बीच एंगल कितना बना अगर i cross j की बात कर रहे है 2 axis x और y एक दूसरे के perpendicular है perpendicular का मतलब theta 90 degree theta 90 का मतलब sin 90 sin 90 ओनावन सही बात है किसके बराबर होगा ये बात है काम की बस ये formula अपलाई करो दोनों vector का magnitude आना है i cap और j cap ये सिम्बल है हमें पता होने ची unit vector जिसका magnitude 1 हो इस बात का ये मतलब है magnitude 1 हो तो j cap का भी 1 होगा साथ में k cap के magnitude भी 1 होगा बिल्कुल सही बात है ठीक है sin theta कितना आएगा 90 degree है तो 1 साथ में n cap ठीक है अब यहाँ पर आई अब ये बात पताओ नीची यहाँ से दोनों के magnitude 1 1 into 1 1 n cap बस ये बात पताओ नीचे n cap की क्या condition थी यहाँ पर जब a vector cross b vector के formula को समझा आने क्या कहा था a vector cross b vector में n cap की n cap एक unit vector है बिल्कुल सही बात है यहाँ तक ठीक है जिसकी direction इस तरीके से लिखी थी कि perpendicular to बोथ a vector and b vector जो दोनों vector के perpendicular होगा या फिर एक तरीके से कह सकते हैं कि दोनों vector के plane के perpendicular होगा बिल्कुल सही बात है अब ये है यहाँ पर i cap है ये vector है j cap है इस तरीके से इस direction में j cap है ठीक है अब इन cap perpendicular कौन सा होगा अब ये है काम की बात है ठीक है आपने use करना था right end thumb rule बिल्कुल सही बात है right end thumb rule use करना था ठीक है मतलब इस बात का क्या हुआ कि अब शीद इसी बात है यहाद रख ले जो vector पहले लिखाओ जो vector पहले लिखाओ उससे चलना है यहाँ पर i cap है तो इससे चलेगे इस direction में दूसरे वेक्टर तक पोरचेगे इस बात को इस तरीके से याद रखलो यह पहले vector से चलना है दूसरे vector तक पोरचेगे और वो बताएगा हमें कि कौन सी direction की बात हो रही है बिल्कुल सही बात है अब थमरूल जैसे यहां से इस तरीकी से यहां पर fingers को fold करना है ठीक है और यह direction अपोवर्ड हुई यह direction अपोवर्ड की बात हुई यह पिर इस z axis भी तो अपोवर्ड था इन दोनों axis के perpendicular और perpendicular भी कौन सा उपर वाला और इस उपर वाले का नाम है k-cap यह point है काम का सही बात है अब यह तो सिरफ आद्धी बात है अब आद्धी बात का मतलब क्या है अब वो हो सकता है इसी तरीकी से यह बात लिख देतो हम j cross i बिल्कुल सही बात है ठीक है तो j-cap cross i-cap का मतलब बताओ पहले तो क्या हुआ दोनों vector के magnitude डाएंगे फोर्मूले की वज़े से ठीटा बना न इल्टी डिगरी यहां तक तो सिरफ दी से बात 1 का मतलब यह है सही बात है और n-cap बताएगा direction के बारे हम j-cap cross i-cap का मतलब क्या है j-cap से चले हम मतलब y यहां से चले अब की बारे और i-cap तक पोचे बिल्कुल सही बात है अब इसको इस तरीके से पढ़ लो यह inward की बात हुई इस तरीके से fingers को fold करना है तो inward की बात हुई बिल्कुल सही बात है और उस inward में minus z आता है यह बात हमें बताओ ठीक है यह z उपर है और यह minus का z sheet of paper से निचे सीदी सी बात है ठीक है इस वज़े से ठीक है तो इस minus z पर तो minus k-cap होगा unit vector बिल्कुल सही बात है यह भी ठीक है जैसे अगर यह i-cap है तो जैसे length तो चलो फिर भी वही है i-cap का मतलब unit vector magnitude कुछ भी हो लेकिन ओगा तो minus i-cap है यह point है काम का यहाँ पर minus i-cap होता है और normally हम i-cap along इसलिए बार-बार positive x direction की बात करते है positive x का मतलब x पहली बात तो यहाँ पर दो बाते है positive x में भी कि x-axis यूजोरी है बिल्कुल सही बात है और इस plus का मतलब है plus x-axis यूजोरी है इस वज़े से दो बाते हैं आपर plus x-axis के लिए ठीक है और normally हम i-cap की बार-बार इस origin से right side की बात करते है इस वज़े से negative में तो minus i-cap होगा क्यों क्योंकि अगर जैसे point लिखते है minus 1 लिखते है और यहाँ पर 1 लिखते है इस वज़े से minus 1 क्यों लिखते है क्योंकि वहाँ पर 0 से negative side इस वज़े से तो same बात ही है मतलब जिसका magnitude तो 1 है यह मना नहीं कर रहे है कि इसका magnitude तो 1 है बिल्कुल सही बात है लेकिन ओगा तो minus i-cap इस वज़े से तो j cross i किसके बराबर हुआ 1 तो आया इन 3 factor की वज़े से ठीक है और साथ में n-cap n-cap की वज़े से k-cap जरूर आएगा लेकिन minus का आएगा यह point है काम का और इसलिए हम जब i cross i कर रहे थे दोनों vector जब same लिखे थे हमने सही बात है तो resultant 0 लिखा था लेकिन direction की थोड़ी ना बात की थी actual में यह बात भी थी वहाँ पर और इसलिए हम normally हम 0 लिख देते हैं लेकिन actual में यह बात होती थी कि n cap है या फिर minus n cap ठीक है तो अब जैसे 1 in 2 में इस तरीके की बात हो रही है तो minus k cap होगा यह minus बात सही है कि k cap की बात होनी है लेकिन हमने एक बात पर देती कि जब direction की बात आए तो 2 case होंगे outward की बात हो रही है फिर inward की सेम बात यहाँ पर है जब 0 आता था तब भी actual में आपर n cap और minus n cap थे लेकिन 0 into something हम 0 कह देते हैं डारेक्ट लेकिन यहाँ पर भी दो बाते हैं और यहाँ से वो दो बाते अलग-अलग दिख रही है इस वज़े से तो सीजी बात है i cross j k cap के बराबर होगा लेकिन जब इसका reverse करो मतलब j k cap पर ले लिखो इसका मतलब है minus k cap अब जैसे theta की तो हम डारेक्ट यह condition कह देते हैं कि यह angle है between two vectors बिल्कुल सही बात है दोनों vector के बीच का angle है scalar product में इस पर इसलिए ज्याद नहीं दिया था क्योंकि scalar का मतलब सिर्फ तीन फेक्टरों ही बात थी साइन्थिटाइज गए कोस्थिटा था वह आपर direction की बात ही नहीं करनी थी हमने इस वज़े से ठीक है लेकिन यहाँ आपर तो direction की बात होगी outward या फिर inward सीदी सी बात और यह इस 3D का case है मतल 3D का मतल 3 axis ही हो जो इस वज़े से ठीक है किसी plane के perpendicular तो 3D की बात होगी इस वज़े से ठीक है तो सीदी सी बात आई क्रोस जे इस तरीक की से होगा ठीक है तो अब यहाँ पर हम क्या लिख सकते हैं कि I cap क्रोस J cap ठीक है किसके बराबर होगा के कैप के इसी तरीक के से कुछ नहीं alphabetical order में लिखना है alphabetical order किस तरीक के से alphabetical order जैसे पहले आई आता है फिर J आता है फिर के आता है सेम बात यह है अगर I से J चले आना तिसरा है क्रोस प्रोड़क्ट का केस है यह बात याद रखनी है अंसर आना तिसरा और यह सिरफ I cross इस तरीक के से आद कर लो I से J चले आना तिसरा है मतलब के आना है लेकिन अगर सेम order में जा रहे है सेम order में जा रहे है तो पलस का जाएगा बिल्कुल सही बात है और अगर अपोजिट order में आ रहे है अपोजिट order में alphabetical opposite order में आ रहे है तो माइनस का ना है तो सिर्फी बात है J cross K तक सेम order है ठीक है तो सिर्फी बात है पलस का आएगा इसी तरीक के से K cross I किसके बराबर आएगा K cap cross I cap K cap सेम तो यह हुआ मतलब अब जैसे K के बाद की बात है है नहीं करने है हमने I, J, K जैसे I लिख लिया J लिख लिया K लिख लिया तो I से J K के आएगा J से K सिर्फी से बाद इसका रेजल्टेंट I cap आएगा और K cap से I यह भी सेम order है इस तो इस도रीक के से ठीक है इस तो इसका रेजल्टेंट तीसरा आएगा J cap इस तरीक के से पलस का आएगा और इसी से related अगर कभी इनका reverse order हो जाए किसी का भी reverse order हो जाए पहली बात तो अंसर आएगा तीसरा vector I, J और जो तीसरा बचा इस तरीक के से और वो पलस का होगा या फिर माइनस का होगा वो ये दो बाते decide करेंगे ठीक है और इस तरीक के याद रखना तो alphabetical order के साब से चलना है I, J, K इस तरीक के से लिखलो I से J direct जा रहे है तो सी तीसी बात पलस J से K K से IB से motor है ये भी बात याद रखलेना कि K से IB से motor है लेकिन I से अगर direct के पहुँच जाओ I cap से direct के ठीक है इस तरीक के से तो इसका मतलब है opposite order तो minus का आएगा तीसरा वो है J cap इस तरीक के से ठीक है अगर आपको मेरे वीडियो अच्छे लिगे है तो इसको like कीजिए और मेरे चैनल को subscribe कीजिए तब तक के लिए thank you